So good morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And आज का टॉपिक जो हम पढ़ने जा रहे हैं Indian Economy का टॉपिक है pro cyclic and counter cyclic fiscal policy. ठीक है, fiscal policy क्या होती है उसके बारे में हम जानेंगे। साइकिल्स जो है Economy की क्या होती हैं, कौन-कौन सी साइकिल्स जो है Economy में देखी जाती हैं उसके बारे में हम जानेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे pro cyclic and counter cyclic fiscal policy जो है वो क्या होती है। उसके अलावा जो है हम एक, अ, fiscal policy के जो टाइप्स हैं, expansionary fiscal policy and contractionary fiscal policy, उसके बारे में भी जानेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। एंड सबसे पहले देखते हैं fiscal policy क्या होती है। Fiscal policy जो है आपने बहुत बार सुना होगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी होती है इन्फ्लेशन को और मार्केट साइकिल्स जैसे जैसे चल रही हैं, recession है तो उसके हिसाब से fiscal policy आएगी, अ, अगर, अ, expansion चल रही है तो उसके हिसाब से fiscal policy आएगी। तो जैसी जैसी साइकिल्स जो है चल रही होती हैं उस हिसाब से जो है fiscal policy जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से लाई जाती है। ठीक है, आरबीआई जो है मॉनेटरी पॉलिसी लाती है, that is a different thing, and fiscal policy जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा लाई जाती है। दो चीज़ें जो इसमें गवर्नमेंट की तरफ से की जाती हैं वो है कि गवर्नमेंट स्पेंडिंग पर ध्यान दिया जाता है और दूसरा जो है टैक्सेस पर ध्यान दिया जाता है कि टैक्सेस रेट, टैक्स रेट्स जो हैं या क्या उन्हें बढ़ाना है या क्या उन्हें घटाना है, डिपेंडिंग अपॉन कि मार्केट सिचुएशन कैसी है। और गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो है यानी गवर्नमेंट कितना पैसा खर्च कर रही है प्रोजेक्ट्स के ऊपर, क्या उस, अ, अमाउंट को बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना है, वो भी डिपेंड करता है कि मार्केट की सिचुएशंस कैसी हैं। ठीक है, तो दो चीज़ें जो fiscal policy में टारगेट की जाती हैं वो है government spending and taxes in order to control the market situation. ठीक है, अब दो तरह की जो पॉलिसी गवर्नमेंट के द्वारा जो है अपनाई जाती हैं, एक तो है expansionary fiscal policy और एक है आपकी contractionary fiscal policy. देखिए, expansionary fiscal policy तब अपनाई जाती है जब, अ, कोई recession का पीरियड चल रहा होता है, यानी Economy जो है वो डाउन लेवल पर होती है, उसको उठाना है हमने, अ, ग्रोथ जो है प्रमोट करना है, तो उस टाइम क्या किया जाता है, आपकी गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो है उसको बढ़ाया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से और टैक्स रेट्स जो हैं उसको कम किया जाता है ताकि लोगों के हाथ में पैसा आए और लोग खर्च करें, और लोग खर्च करेंगे तो डिमांड बढ़ेगी और डिमांड बढ़ेगी तो ग्रोथ जो है एक, एक Economy की होगी। ठीक है, इसे हम कहते हैं expansionary fiscal policy, जब आप ग्रोथ को प्रमोट करने की सोचते हैं। उसके बाद दूसरी जो है contractionary fiscal policy है, ये तब अपनाई जाती है जब ऑलरेडी जो है मार्केट में काफ़ी expansion जो है वो आई है, इन्फ्लेशन रेट जो है बढ़ गया है, उस टाइम जो है गवर्नमेंट क्या करती है, अपने टैक्स रेट्स जो है उसको बढ़ा देती है और गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो होती है वो कम कर देती है ताकि लोगों के हाथ में से पैसा जो है वो थोड़ा खींचा जा सके, उसको सक किया जा सके, स्टेरलाइज किया जा सके, ताकि, अ, जो इन्फ्लेशन का रेट है, इन्फ्लेशन आपको पता है मार्केट में ज़्यादा मनी होने की वजह से होती है, तो ये, अ, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना और गवर्नमेंट स्पेंडिंग को कम करने की वजह से मार्केट में से जो पैसा है वो वापस गवर्नमेंट के हाथों में आता है और कंट्रोल जो है वो फिर से एक हम कह सकते हैं इक्विलिब्रियम स्टेज पर आ जाता है। ठीक है, तो इसे कहते हैं expansionary fiscal policy and contractionary fiscal policy. इसके बाद हम देखेंगे कौन-कौन सी साइकिल्स जो है Economy में देखी जाती हैं।
तो किसी भी देश की Economy है, जब आप देखेंगे तो इसमें से किसी न किसी एक स्टेज पर जो है वो मौजूद होती ही होती है और यहीं से जो है ऊपर नीचे जो है हर एक Economy में देखा जाता है। अगर ये हम कहते हैं तो ये इक्विलिब्रियम की स्टेज है, इस स्टेज को हम इक्विलिब्रियम कहते हैं। ये जो लाइन आप देख रहे हैं ये इक्विलिब्रियम की स्टेज है। अगर इससे ऊपर जो है अगर किसी कंट्री की ग्रोथ हो रही है तो वो expansion होती है उस Economy की, देन पीक लेवल आता है, फिर उसके बाद जो है पीक लेवल आने के बाद फिर से जो है Economy जो है वो डाउन में जाती है, फिर recession आता है, recession के बाद और डाउनग्रेडेड होगी तो depression आता है, depression के बाद ट्रफ स्टेज आती है एंड फिर जो ट्रफ स्टेज जो है लोअर लेवल जो है डाउन ग्रेडेशन का माना जाता है। उसके बाद फिर Economy रिवाइव होती है, then again expansion, peak, recession, depression, ठीक है। तो ये अलग अलग स्टेजेस जो है किसी Economy की आप देख सकते हैं होती है। जब भी इक्विलिब्रियम से या तो ऊपर ग्रोथ होती है तो expansion होती है, नीचे ग्रोथ होगी तो recession एंड depression जैसे स्टेजेस जो है वो आती हैं। इसी के बेसिस पे जो है गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं कि क्या वो प्रो साइक्लिक हैं या काउंटर साइक्लिक है। क्या मतलब है pro cyclic and counter cyclic का? तो देखिए प्रो का मतलब होता है कि प्रो का मतलब है सपोर्ट में, ठीक है, और साइक्लिक जो है ये कोई भी जो है एक साइकिल जो चल रही है किसी भी एक स्पेसिफिक पीरियड में, तो जब procyclic Policy कोई अपनाई जाती है तो जिस तरह की साइकिल होती है यानी जिस स्टेज में Economy होती है उसी तरह की सिचुएशंस को और ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। यानी अगर किस कोई स्टेज जो है कोई Economy expansion की स्टेज में है तो उसको और एक्सपैंड करने के लिए जो है वो अ, अ, अपनाए जाएंगे तरीके। यानी कोई स्टेज expansion पर है कोई Economy तो उसको वो वहाँ पर और गवर्नमेंट स्पेंडिंग होगी, टैक्स रेट और कम कर दिए जाएंगे ताकि जो expansion स्टेज है उसको और ज़्यादा जो है बूस्ट मिल सके। और अगर कोई Economy recession की स्टेज में है तो वैसे तरीके अपनाए जाएंगे जिससे जो है जो recession को प्रमोट कर रही हैं जो चीज़ें, वही चीज़ें जो है गवर्नमेंट की तरफ से की जाएंगी। यानी इस केसेस में अगर recession ऑलरेडी recession है तो गवर्नमेंट की तरफ से जो है और पैसा स्पेंडिंग कम कर दी जाएगी, टैक्स रेट और बढ़ा दिए जाएंगे, जिसकी वजह से जो है और ज़्यादा जो है आ, हम कह सकते हैं कि recession की जो कंडीशंस हैं और ज़्यादा डीप हो जाती हैं। तो ठीक है, जैसी साइकिल की सिचुएशन है, जिस स्टेज पर हम कह सकते हैं Economy है, जिस साइकिल में Economy चल रही है, जिस रीजंस की वजह से वो आ, हम कह सकते हैं स्टेज आई है, उन्हीं रीजंस को ही प्रमोट किया जाता है, यानी प्रो साइक्लिक इसको कहते हैं। दूसरी तरफ अगर काउंटर साइक्लिक की बात करें तो काउंटर साइक्लिक में बिल्कुल अपोजिट किया जाता है, यानी जिस तरह की सिचुएशन में Economy है या जिस साइकिल पर Economy है उस उन उस स्टेज को जो चीज़ रीज़न प्रमोट कर रहे हैं उसके बिल्कुल अपोजिट किया जाता है। यानी expansionary Fiscal policy है, यानी expansion पर एक स्टेज है, अगर expansion पर इट मीन्स ग्रोथ वहाँ पर प्रमोट हो रही है तो बिल्कुल उसके अपोजिट की कंडीशन की जाएंगी, ग्रोथ को प्रमोट करने के अपोजिट की कंडीशन, यानी आपके टैक्स रेट बढ़ा दिए जाएंगे, गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम कर दी जाएगी ताकि वो Economy फिर से इक्विलिब्रियम की स्टेज में आ जाए। और अगर recession है तो recession के टाइम में क्या किया जाएगा, आपकी गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ा दी जाएंगी, टैक्स रेट लो कर दिए जाएंगे ताकि recession से जो है वो चीज़ Economy जो है वो फिर से बाहर आ सके, ठीक है। यहाँ पर इस टेबल के थ्रू जो है आप समझ सकते हैं प्रो साइक्लिक जहाँ पर पॉलिसी है एंड counter cyclic policy है। recession जो है उसमें प्रो साइक्लिक में क्या होता है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रो साइक्लिक में अगर recession की स्टेज है तो कॉन्टैक्ट contractionary Fiscal policy में क्या होगा कि गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो होंगी उनको डाउनग्रेड कर यानी कम कर दिया जाएगा और टैक्सेस जो है उनको बढ़ा दिया जाएगा। और वहीं अगर expansionary expansion के टाइम क्या होगा कि गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर जो है उसको बढ़ा दिया जाएगा और टैक्सेस कम कर दिए जाएंगे। यानी जैसी सिचुएशन मार्केट में चल रही है उस उसको ही और प्रमोट किया जाएगा। और काउंटर साइक्लिक में क्या किया जाएगा कि expansionary Fiscal policy, जब कोई Economy expansion की स्टेज में है तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो है उनको बढ़ा दिया जाता है, ये और टैक्सेस जो है उनको कम कर दिया जाएगा। और कंटैक्ट contractionary Fiscal policy में गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को कम कर दिया जाएगा और टैक्सेस जो है उनको बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो प्रो साइक्लिक जो है कंडीशन, उससे हम कहते हैं कि ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता, इवन नुकसान ही होता है। तो किसी भी Economy में प्रो साइक्लिक जो आ, हमारी गवर्नमेंट की तरफ से प्रो साइक्लिक जो एक्टिविटीज़ की जाती हैं उसकी वजह से सिचुएशन जो है और ज़्यादा ख़राब होती हैं। तो इसलिए ज़्यादातर गवर्नमेंट जो है प्रो साइक्लिक जो हम कह सकते हैं मेयर जो हैं उनको नहीं अपनाती। तो प्रो साइक्लिक जो मेयर्स होते हैं उनको प्रमोट नहीं किया जाता, कोई भी गवर्नमेंट नहीं करती है। एंड अच्छी जो हम कह सकते हैं मेयर जो होते हैं कि Economy को रिकवर करने के लिए वो हमेशा अपोजिट मेयर्स ही होते हैं। यानी आपकी expansion स्टेज में है तो आप ऐसी चीज़ें कीजिए कि वो इक्विलिब्रियम स्टेज पर आ जाए, और अगर recession में है तो फिर भी आप ऐसे स्टेप्स कीजिए कि वो फिर से उभर कर इक्विलिब्रियम स्टेज में आ जाए, ठीक है। तो काउंटर साइक्लिक्स जो मेयर होते हैं उससे recession कम होगी और expansion जो होगी वो अगर ज़्यादा होगी तो उसको मॉडरेट लेवल पर ला दिया जाएगा। तो सबसे बेस्ट तरीका जो है हम कह सकते हैं, बेस्ट पॉलिसी जो गवर्नमेंट की तरफ से अगर अपनाई जाती है तो वो काउंटर साइक्लिक ही होती है, ठीक है। Thank you for watching this video.